नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel Sadabad kesari पर। मैं हूं सोनू चौधरी। किसान साथियों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देश भर में आलू की चल रही गतिविधियों के बारे में जानकारी देंगे और ऐसी जानकारी देंगे जिससे आपका कण कण खुशी से रोमांचित हो उठेगा और आप भी कहेंगे वाह सोनू भाई आपने कर दिखाया, और आप कर दिखाएंगे। तो ऐसे में जिन किसान साथियों ने अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में ही बेल आइकन से ऑल पर हिट कर लीजिए। इससे क्या होगा, जब भी हमारे द्वारा कोई भी देश भर में जो गतिविधियां आलू को लेकर चल रही हैं, जो माहौल चल रहा है, उसके बारे में रेगुलर आप लोगों को वीडियो के माध्यम से अपलोड करते रहेंगे, ताकि आप लोगों को वीडियो के माध्यम से एक जागरूकता आए और आपको आलू के अच्छे रेट मिलें। तो किसान साथियों, आज की वीडियो उन मंदड़ियों के मुंह पर करारा तमाचा है जो आप लोगों से सस्ती दरों पर आलू खरीदने के मंसूबे पाले हुए थे। इस समय पर आगरा, अलीगढ़ मंडल या समूचे उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर जो है कोल्ड स्टोरेज से आलू की निकासी प्रारंभ हो गई है और उसके जो शुरुआती रुझान आने भी शुरू हो गए, जिसके चलते मंदड़ियों की पूरी तरीके से हवा खराब हो गई है। मंदड़ियों के ऊपर एक से बढ़कर एक जो है लात घूसों की बरसात जो की जा रही है। साथ ही कुछ कोल्ड स्टोरेज वाले भी अब जो है इनके ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक करते हैं, मंदड़ियों को कहीं का भी नहीं छोड़ने वाले हैं, क्योंकि जो सोनू चौधरी कहता है वो ज़मीन पर सच्चाई दिखाई आपको देखती है, यानी कि धरातल की अगर कोई सच्चाई अगर यूट्यूब पर कोई दिखा रहा है तो वो सोनू चौधरी दिखा रहा है। आपने भली भांति परिचित होंगे सोनू चौधरी के अंदाज से और उसके अरमानों से, क्यों वो उसका जो अरमान है वो जो है आलू को अच्छे रेटों पर बिकवाना है और इसके लिए वो सारे जतन, वो सारे प्रयास किए जा रहे हैं जिससे कि सभी किसान भाइयों को आलू के अच्छे से अच्छे भाव मिल सकें। मंदड़ियों ने पूरी पिछवाड़े तक के जोर लगा लिए थे और बहुत ज़्यादा मतलब जो चीज़ नहीं थी उस चीज़ को भी कहने लगे थे। पुराने साल के यानी लास्ट ईयर के 2023 के फोटो वीडियोग्राफ्स डालकर व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में माहौल ख़राब करने का प्रयास किया गया था, लेकिन ये सोनू चौधरी की बदौलत थी और आप लोगों का पूरा भरपूर सहयोग था जो इनके मंसूबे कामयाब नहीं हो पाए। इन लोगों ने कथापि आपने देखा होगा कि मंदड़ियों के मंसूबे क्या होते हैं, कोल्ड भर गए, डंप लगे हुए हैं और कोल्ड स्टोरेज के गेट 800 या 900 से खुलेंगे, लेकिन सभी जानते हैं, ये कहने की आवश्यकता नहीं है, इसे सोनू चौधरी कहते हैं। आपको याद होगा कि अभी खुदाई के समय पे ये कहा था कोल्ड स्टोरेज के गेट जो हैं ग्यारह सौ रुपये प्रति कट्टा से खुलेंगे और आलू जो है शुरुआती चरण में ही बारह सौ का आंकड़ा पार कर जाएगा। और आज ये इस बात के आप पूरी तरीके से गवाह हो चुके हैं कि सोनू चौधरी की बातों में जो है दम होता है, क्योंकि भारी भरकम बात करने वाला व्यक्ति ही किसानों का हितैषी होता है। यदि आज आप लोगों को आलू के अच्छे रेट मिल रहे हैं तो उस पर कुछ लोगों की बहुत ज़्यादा सुलग रही है। आज मैं ये बात कह रहा हूँ कि ये सोनू चौधरी की, तुम्हारे भाई की बदौलत है कि आज जो है ये रेट इस समय पर चल रहे हैं, तो उस पर कुछ लोगों की सुलग रही है। उस लोग क्या क्या सुलग रही है कि ये किसानों का पूरी तरीके से हितैषी बना हुआ है और जो है ये किसानों का आलू जो है बिल्कुल बारह सौ से नहीं दो हज़ार रुपये प्रति कट्टा बिकवा देगा। और कई लोग जो हैं मेरे वीडियो के सेक्शन में जाकर जो है अभद्र टिप्पणी और कमेंट भी कर रहे हैं। इस तरीके से इनकी खिसियाहट बिल्कुल साफ जग जाहिर है। यदि आज मेरे किसान साथियों, सभी कोल्ड मालिक और सभी आड़ती, सभी व्यापारी ध्यान दीजिए, यदि आज आपको, चाहे आप किसान हैं तो आपका आलू रखा हुआ है, आपने आलू खरीदा है, व्यापारी हैं, आप आलू का कारोबार कर रहे हो, आप ट्रेडर हैं, और आपने आलू कोल्ड स्टोर में रखा है तो आप कोल्ड स्वामी हैं। क्या आप लोग चाहेंगे कि आलू जो है सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा से पार ना बिके? यद्यपि आप चाहेंगे कि सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा से पार बिके, क्योंकि इसमें आपकी करोड़ों रुपए की जमा पूंजी लगी हुई है इस साल। और इस तरीके की जो मानसिकता पाले हुए लोग हैं, ये इनके मंसूबे वो आप लोग तो कर ही रहे हैं कोल्ड मालिक, मैं आप लोगों का हृदय से धन्यवाद दूंगा कि इनके मुंह पर थपेड़े से मार रहे हो आप जो हैं, इन्हें सांस भी नहीं लेने दे रहे हो कि कभी इधर से कोई कोल्ड मालिक मार देता है, कभी इधर से मार देता है। इनके दोनों गाल भट्टा से लाल कर रखे हैं और ऐसे ही कसर मेरे सभी किसान साथी कर रहे हैं। यदि आज अगर आपको सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा के दाम जो है अप्रैल महीने में मिल जाएँ तो क्या हो, कैसा होगा, बताइए, कमेंट करके बताइएगा कि अगर अप्रैल के माह में अगर सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा के पचास के जी के दाम मिल जाएँ तो ये अच्छा रहेगा कि नहीं रहेगा आप सभी के लिए। यद्यपि मैं इस बात का गवाह बनूंगा कि आपका अप्रैल माह में ही सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा आलू बिकेगा। इसमें जितनी संभावनाएं हैं वो सारे संभावनाएं आप लोगों के हैं। और कई लोग कहते हैं कि आप लोग मरवा दोगे, आप किसानों को जो है पेड़ पर चढ़ा रहे हो, तो भैया ये किसान नहीं है, नहीं ये किसान हितैषी हैं, ये हैं मंदड़िया गैंग के लोग। इनका तो क्या है कि हम तो मर ही रहे हैं, सनम तुम्हें भी ले डूबेंगे। तो किसान साथियों, ऐसे लोग जो हैं नाली के कीड़े के समान होते हैं मेरी नज़र में। और कई लोग ऐसे हमारे किसान में तो होते हैं कि अरे यार तुम इतना बढ़ चढ़ के बात बता देते हो और हम आलू नहीं बेच पाएंगे। देखो आप लोगों को मैंने नहीं रोका है, आप अपने आलू को निकालिए, लेकिन यहाँ पर जो अगर बात की जाएगी वो सिर्फ किसान हितैषी की जाएगी, किसान के हितार्थ की जाएगी, जिससे सभी किसानों का फ़ायदा हो। मैं एक किसान की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं देश के करोड़ों किसानों की बात कर रहा हूँ जो आलू से इस बार अच्छा दाम लेना चाहते हैं। कई लोग जो हैं उनके मन में जो भ्रांतियाँ फैली हुई हैं, क्योंकि देखिए पिछले सालों में ऐसा होता आया है, तो इस बार भी सभी को लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो जाए, लेकिन मैं यहाँ दावे के साथ कह रहा हूँ ऐसा कदापि नहीं होगा, अपने दिमाग से निकाल दीजिएगा। एक एक करके मैं बता देता हूँ। पहला आप लोगों के दिमाग में ये घूम रहा है कि अगर आलू जो है सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा अप्रैल महीने में ही बिक गया तो कहीं सरकार वो ना कर दे, मतलब एक्सपोर्ट बैन ना कर दे। तो देखिए अभी आपको पता है कि नए निर्यात जो है कम स्तर पर हो रहा है, ऐसे सरकार नहीं करेगी। दूसरा, अगर महंगाई का आपको डर लग रहा है कि आलू ज़्यादा महंगा हो गया तो जो है सरकार ये कर देगी, सरकार अब नहीं है क्योंकि आचार संहिता लगी हुई है। दूसरा बात, हर अरे गरीब, हर मजदूर, हर मध्यम वर्ग के पास में आलू के स्टॉक बना हुआ है। किसी के पास दस कट्टे हैं तो किसी के पास बीस कट्टे हैं। अमूमन हर घर में आलू जो है पड़ा हुआ है। ऐसे में और जो अगर किसी के पास बीस कट्टा है, किसी के पास चालीस कट्टा है, और हमारे किसान साथियों के पास में तो सौ सौ कट्टे भी घर पे पड़े हुए हैं, तो अभी उन्हें एक दो महीने तो कोल्ड में ही जाने की आवश्यकता नहीं है, यही बाज़ार में जाने की आवश्यकता नहीं है आलू खरीदने के लिए। तो ये स्थितियाँ हैं। अब कई लोग जो है कहेंगे अरे ये हो जाएगा। देखिए, ऐसे मंसूबे पालने वाले लोग ही न तो आलू के अच्छे रेट ले पाते हैं, न ही मौके को भुना पाते हैं। इनका सीधा फंडा क्या होता है, या तो नीचे बेचेंगे या ऊपर बेचेंगे, बीच में कभी नहीं बेचेंगे। और फिर ऐसे में यदि को, कोई भी अप्रिय स्थिति होती है तो ये दूसरों को जिम्मेदार ठहराते हैं। तो ऐसे में हमारा एक संयुक्त रूप से प्रयास है और इसमें हम लोग जो हैं आप लोगों का साथ चाहते हैं। अब अगर आप बोलते हैं कि सरकार बनेगी और जो है आलू दो हज़ार रुपये कट्टे हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तमाम वो हैं, लेकिन आप यहाँ याद रखिए साउथ की जितने भी फसलें हैं, चाहे वो कोलार हो, डिम्बिम हो, ऊटी हो, जो साउथ में आती हैं, वो पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी हैं। यानी कमज़ोर फसलें थीं, उत्पादन भी गिरा हुआ था, अब वो ख़त्म हो गई हैं। तो ऐसे में उत्तर प्रदेश के आलू पर ही साउथ की मंडियों की निर्भरता बढ़ गई है। और यही कारण है कि मुंबई जो है बाईस से चौबीस रुपये किलो तक बिक गई है ऊंचे में, और नीचे में उन्नीस से इक्कीस रुपये किलो तक है। हर आड़त के अलग अलग भाव हैं। पूना मंडी जो है बीस रुपये को किलो को किलो को क्रॉस कर गई है और जयपुर मंडी भी अट्ठारह से उन्नीस रुपये किलो तक पहुँच गई है। ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। साउथ की अगर मंडी की बात करें तो जिनमें सबसे प्रमुख मंडी आती है बेंगलोर। बेंगलोर मंडी भी जो है उन बीस रुपये का किलो का आंकड़ा जो पार करके तेईस रुपये किलो तक पहुंच गई है। चेन्नई मंडी छब्बीस रुपये किलो तक चल रही है। कोयम्बटूर मंडी अट्ठाईस रुपये किलो तक बिकी है। कोच्चि की मंडी बत्तीस रुपये किलो तक पहुंच गई है। और अगर सीलम मंडी की बात करें तो वो उनतीस रुपये किलो तक है। ऐसे में आलू में रेट बढ़ोतरी की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई हैं। एक अनुमान के मुताबिक आलू थोक भाव में पैंतालीस रुपये किलो बिकेगा और इससे सभी किसानों को बहुत बड़ा बेनिफिट होगा। सभी जिन लोगों ने करोड़ों रुपए आलू में इन्वेस्टमेंट किया उनको बड़ा फ़ायदा होगा, कोल्ड मालिकों को भी बड़ा फ़ायदा होगा। लेकिन कई लोग हमसे कहते हैं, किसानों से कहिए कि आलू निकासी करें। देखिए, अभी अप्रैल माह की शुरुआत भी नहीं हुई है और अभी तो आलू जो है कोल्ड स्टोरेज में बदस्तर आ रहा है और अभी टेम्परेचर भी नहीं बना है। कैसे हम किसानों से कह दें, कैसे उनका अनर्थ करवा दें, बताइए किसान साथियों, आप बताइए। मैं इन कोल्ड मालिकों से नहीं पूछ रहा हूँ, मैं आप सभी से पूछ रहा हूँ। क्या अभी आपको दस दिन रखे हुए आलू को नहीं हुए, क्या आप इस समय पर अपने आलू को निकाल देंगे, बेच देंगे? यद्यपि आपका जवाब ना में होगा कि नहीं बेचेंगे, तो ये मेरे दिल को शांति मिलेगी, क्योंकि अभी टेम्परेचर ना आलू का बना है और आलू के गे, कोल्ड के गेट भी नहीं लगे हुए हैं। और वो लोग तो भैया मेरे सामने आ जाएं जो कहते थे कि सौ परसेंट कोल्ड स्टोरेज भर गए। जूते नहीं पड़े ना आप लोगों में, यही कसर रह गई है। जिन जिन कोल्ड स्टोरेज का नाम यह हुआ था कि ये भर गए, उनमें आज मार्च 2024 में भी आलू खेतों से खल रहा है। अब वो लोग कहाँ गए? कोल्ड स्टोरेज भर गए और आलू के डंप लगे हुए हैं।
भाई साहब, मेरा बस चले तो मैं इनका ऐसा सर्वनाश करूँ जैसे भगवान श्री कृष्ण ने जो है सुदर्शन चक्र लेकर इन नरसंहार किया था, राक्षसों का राक्षस संहार किया था। वही मेरा मन कर रहा है कि ऐसे लोगों को ऐसे सुदर्शन चक्र से काटा जाए कि ये दोबारा से इस योनि में जन्म न लें, वो भी मनुष्य योनि में, क्योंकि इनके कारनामे इस तरीके के नहीं हैं। अरे ईमानदारी से कमाओ, दो पैसे कमाओ, कम से कम किसान को भी तो मिले। मंडी से आ रहे हैं चौदह सौ रुपये के रेट, तुम दे रहे हो किसानों को ग्यारह सौ रुपये के रेट, बीस से बीच ही तीन सौ रुपये मारे जा रहे हैं किसान के। यदि आज अगर यूट्यूबर नहीं हो तो तुम किसानों का दमन करने से भी हाँ, पूरी वो कर लो, दमन करने की पूरी नीयत ठान रखी है आपने। यदि आज बारह सौ या ग्यारह सौ, बारह सौ पचास रुपये के रेट है ना, तो ये हम यूट्यूबरों की बदौलत है, नहीं तो तुम किसानों को काटने से पीछे हटने वाले नहीं थे। और किसान साथियों, अब हम जो है एक बड़ी बिगेस्ट न्यूज़ की बात करेंगे, जो कि है आपके हाथरस जनपद से। हाथरस जनपद के कोटा कपूरा रोड स्थित, यानी कोटा दाऊजी रोड स्थित Dauji cold storage private limited से आज सैंतीस सत्तानवे आलू जो है सीपीआरआई का बारह सौ पचास रुपये प्रति पचास केजी में कोयम्बटूर मंडी के लिए लोड हुआ है। पर्ची आपके सामने है और पीछे मेरा वीडियो भी चल रहा है जी सीधा, क्योंकि ये एक ऐसे व्यापारी ने लिया है जिसका उस एरिया में जो है नाम है और उसके मारे थर थर लोग कांपते हैं। आज मुरसान में जब बारह सौ पचास रुपये, क्योंकि कोटा जो है मुरसान ब्लॉक के अंतर्गत आता है, जनपद हाथरस, विधानसभा लगती है सादाबाद। ये उस कोल्ड स्टोरेज से लोड हुआ है जिस कोल्ड स्टोरेज के बारे में लोग कहते थे कि इसमें ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन इसे सोनू चौधरी कहते हैं। मैंने मुरसान के लोगों से कहा था कि आप अगर कोल्ड स्टोर में आलू रखते हैं तो दाऊजी कोल्ड स्टोरेज में रखेंगे, लेकिन कई लोगों को ये लगता था कि नहीं होगा। ये दाऊजी बाबा की मेहरबानी है, दाऊ बाबा की, कि आज दाऊजी कोल्ड स्टोरेज में से जो है बारह सौ पचास रुपये प्रति कट्टा में आलू सैंतीस सत्तानवे लोड हुआ है कोल्ड स्टोरेज के अंदर। तो ये बहुत बड़ी मेरे लिए और मैं जिन किसानों का बिका है उनके लिए बहुत अच्छी बात है। और ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आने वाले दिनों में आलू जो है पंद्रह सौ रुपये प्रति कट्टा का भी आंकड़ा पार करने वाला है। और ऐसे में यदि आपको लगता है नहीं करने वाला तो देखिए अभी तो आप भी आलू निकालने के मूड में नहीं बैठे, सब मजाक चल रही है। हमें पता है कि आपके अंदर जो तीन साल का जो घाटा है ना वो दबा हुआ है, वो उसी से पूरा होगा। आप बस हम आपसे यही कहते हैं कि जो सोनू चौधरी की बात होगी ना वो आपको पत्थर की लकीर मिलेगी, हवा हवाई फायर नहीं होता है। यहाँ तो पहले से ही टाट पे जेबरा था कि खेतों से जब वो चल रहा था, मैंने सभी लोगों से ये कहा था कि भाई साहब आठ सौ और हज़ार रुपये से खेतों से सौदे होंगे, मत बेचिएगा, लेकिन बहुत लोग बेच गए, अब उसमें कर क्या सकते हैं। और फिर भी जब हम जो है कोल्ड स्टोरेज के बारे में बात करते थे तो हमने लगातार आपसे यही कहा था कि हज़ार, ग्यारह सौ, बारह सौ के आंकड़ा जो है शुरुआत में ही पार कर जाएगा आलू जो है, और आज ये आपके सामने है।
ये देखिए, मैं अपनी बड़ाई अपने आप नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने जो कहा है वो जो है ज़मीन पर आपको दिखाई दे रहा है कि सोनू चौधरी ने आठ सौ और हज़ार रुपये प्रति कट्टा की खेतों से बिकने की बात कही थी, वो भी हो रहा है। सोनू चौधरी ने कोल्ड स्टोरेज के गेट जो है हज़ार, ग्यारह सौ, बारह सौ की बात कही थी, वो भी हो रहा है। और निश्चित तौर पर यदि आप मेरे साथ ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ गए तो आप लोगों को आलू के दो हज़ार रुपये प्रति कट्टा के पार आलू के भाव लेने से कोई नहीं रोक सकता है। अब मैं यहाँ पर आप लोगों से कह दूँ कि भैया आलू निकालो तो ये मेरी मूर्खता हो गई, क्योंकि घाटा हृदय के अंदर है, जबान पे नहीं है। जबान पे तो कुछ भी बुलवा लो, घाटा यहाँ पर है। और यदि ये घाटा, हालाँकि क्षतिपूर्ति तो नहीं होनी है, लेकिन कुछ राहत जरूर मिलेगी अगर सोलह सौ या दो हज़ार रुपये प्रति कट्टा बिक जाए आलू तो। अभी सभी आप लोग जानते हैं कि आलू जो है क्वालिटी पर बिकता है, तो निश्चित तौर पर आप मानिए कि अगर दो हज़ार रुपये प्रति कट्टा अगर सुपर क्वालिटी का बिकेगा तो पंद्रह सौ तो ये बिक ही जाएगा। डिमांड इतनी है, क्या करोगे। कहा जाता है कि दिल्ली की मंडी जो है बहुत ज़्यादा डाउन चल रही थी, आज देख ले दिल्ली की मंडी जो है आ गई अपने असर पे। ऐसे ही होता है, कुछ लोग घबराहट का माहौल पैदा करके आप लोगों से सस्ती दरों पर आलू खरीदना चाहते हैं। और ये जो है अगर हमारी वजह से ये अगर अपने मंसूबे में कामयाब नहीं हो पाए ना, तो इसे आप अपने लिए एक बहुत बड़ी सौभाग्यशाली भाग्यशाली बात समझना कि आप जो हैं सस्ती दरों पर इन लोगों के आलू नहीं दे पाए, अन्यथा ये तो पूरी फिराक में बैठे थे। अगर आज बारह सौ रुपये प्रति कट्टा आलू बिक रहे हैं, किसी का भी बिक रहा है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपका नहीं बिक रहा है, किसी का भी बिक रहा है, लेकिन बिक तो रहा है। इसे बहुत बड़ी उपलब्धि मान लो। और मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, अभी ये तो कोल्ड ओपनिंग निकासी चल रही है, यानी कि शुभ मुहूर्त पर निकासी कर रहे हैं लोग जो है। अभी आप देखिएगा जैसे ही इसका कोल्डों में बोली लगने का क्रम शुरू होगा तो व्यापारियों के अंदर एक कंपटीशन का माहौल बनेगा, और कंपटीशन का माहौल बनेगा तो आज तो ये बारह सौ, जब कंपटीशन चलेगा ना तो बारह सौ रुपये थे तो बोली स्टार्ट हुआ करेगी, और जिस व्यापारी में जितना दम होगा वो उतना खींचेगा, बारह सौ से चौदह सौ खींचे या पंद्रह सौ खींचे, लेकिन कम जब बोली लगेगी तो उसमें आप सभी का फ़ायदा मिलेगा, और जब फ़ायदा आपको मिलेगा तो मेरे दिल को तसल्ली मिलेगी और आपको भी खुशी होगी कि सोनू चौधरी की बातों में दम निकली। अगर हम पहले से जुड़ जाते तो अपना बहुत बड़ा बेनिफिट ले लेते। और यद्यपि किसान साथियों, यहाँ मैं यूँ ही नहीं कह रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं भी भुगत भोगी बैठा हूँ इन लोगों के चक्कर में आके। मैंने भी बहुत कुछ अपने चैनल का खोया है और मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोग भी खोएं, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा मैं चाहता हूँ कि आप अपने भाई के साथ जुड़िए, अपने मित्र के साथ जुड़िए, जिससे आपको शत प्रतिशत आलू का फ़ायदा हो। और खंदौली तो पूरा भर गया था, फिर ये निकासी कैसे हो रही है? इन लोगों से, जिन लोगों ने ये कहा था कि खंडौली शत प्रतिशत भर गया, ये निकासी कैसे हो रही है? बाराबंकी के बारे में बात करेंगे। बाराबंकी में भी आज जो है आर वन आलू जो है बाईस सौ रुपये कुंटल, यानी ग्यारह सौ रुपये प्रति कट्टा किसानों से मांगा गया है व्यापारियों द्वारा। बात करेंगे फर्रुखाबाद की। फर्रुखाबाद में तो पचासी हो गया, सौ परसेंट कोल्ड स्टोरेज भर गए। जूते मारूंगा जूते, हिंदुस्तान देख लो, देखो हिंदुस्तान, पच्चीस प्रतिशत कोल्ड स्टोरेज फर्रुखाबाद में खाली रह गए। मन तो करता है कि तुम्हें इतना जुतियाया जाए, इतना जुतियाया जाए कि तुम जो है किसान शब्द का नाम लेना ही भूल जाए। ये हालत है। सच्चाई छुपाई नहीं छुपती। और तुम लोग किसानों के मन में सोनू चौधरी के लिए कितनी भी मानसिक घृणा भर देना, लेकिन जो सच्चा किसान होगा वो सोनू चौधरी के साथ जुड़ के ही मानेगा, क्योंकि उसकी बातों में दम होती है। और ये उसकी पोल सोनू चौधरी खुला ये सबकी, उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में 80 परसेंट गोल्ड भरेंगे, उत्तर प्रदेश में पचहत्तर परसेंट गोल्ड भरेंगे। जूता नहीं मिल रहा है, जूता और पड़ने लग जाए ना, तुम सवारी धमा चौकड़ी भूल जाओगे। अभी रुक जाओ, दो दिन दो दिन और रुक जाओ, उत्तर प्रदेश का पूरा डाटा आएगा। किसान तक जो आज तक का सहयोगी न्यूज़ चैनल है उसने सीधा बता दिया, उत्तर प्रदेश में 50 से 55 प्रतिशत अधिकतम होगा तो 60 प्रतिशत ही आलू का उत्पादन हुआ है, एक रिकॉर्ड है। और तुम क्या करो, उत्तर प्रदेश इतना हो गया, रुक जाओ, इंतजार करो। सोनू चौधरी की रिपोर्ट जाया नहीं जाती, मैं दावे के साथ कह रहा हूँ। जित जिन लोगों ने दम लगा ली थी कि कोल्ड स्टोरेज पूरे भर गए, उन्हीं कोल्ड स्टोरेज में से निकासी चल रही है, भर कहाँ से गए? आप सोचिए, विचार कीजिए किसान साथियों, सभी कोल्ड मालिक जो भी मेरा वीडियो देख रहे हो, हालांकि कोल्ड मालिक मेरी वीडियो नहीं देखते, वो ज़्यादातर इत्तेफाक रखते हैं कि जो है हमारा जो है आलू व्यापारी निकल रहा है तो व्यापारी क्या रेट ले रहा है। कभी-कभी व्यापारी ही कोल्ड मालिकों को टोपी पहनाए जाते हैं, करोड़ों रुपए की, लाखों रुपए की, और फिर कोल्ड मालिक रोते रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो सोनू चौधरी के साथ नहीं थे, वो बस वो देख रहे थे रसूल्ला कि इससे व्यापारी से हमें रसूल्ला मिल रहा है, व्यापारी उन्हें ठगा सा देगा ठुल्लू। तो देखिए, मैं तो आप लोगों से सीधे सीधे कहता हूँ, किसी के बाप में दम नहीं है जो आलू के तेज़ी को इस साल रोक जाए। तेज़ी कहाँ पर जाके रुकेगी ये किसी को नहीं पता है। अगर कोई कह रहा है कि ये आएगा, कोई कह रहा वो आएगा, तो कुछ भी नहीं आएगा। सभी के पास में दो तीन महीने का पर्याप्त रूप से स्टॉक जो है गरीब परिवार, गरीबों के पास में, मजदूरों के पास में जो आलू से कर रखे हैं, किसी के पास में मैंने शुरुआत में बताया बीस बीस तीस तीस चालीस चालीस कट्टे जो है उन्होंने रख रखे हैं, वो कहीं ना तो इकट्ठा करके मजदूरों ने कोल्ड में ही रख दिया अपना आलू जो है। तो ये भी एक सूझबूझ का परिचय है कि उन्हें महंगा आलू नहीं खरीदना होगा तो वो सौ रुपये दे के अपना आलू जो है कट्टा घर ले जाते रहेंगे। तो अब घबराने वाली कोई बात नहीं है, घबराहट पैदा करेंगे कोल्ड तो ऐसे में इन चीज़ों, इन बातों और इन लोगों की प्रतिक्रिया में आने से पहले यदि आप लोग अपने दिमाग को सेंटर में कर गए और अपने भाई के साथ जुड़ गए तो निश्चित तौर पर मानना ये उंगली नहीं है, ये आप लोगों के लिए एक मार्गदर्शक है कि अगर आपका निगाह यहाँ पर है तो आलू जो है दो हज़ार रुपये प्रति कट्टा पार बिकेगा, किसी का बाप नहीं रोक सकता। दम लगाने ना, इसे सोनू चौधरी कहते हैं। और जितने भी मंदड़ी है, जितने भी कोल्ड मालिक ये फिर जो सोचे बैठे हैं कि इस बाज़ार पलटी मारेगा, तुम्हारे लिए टाट पर जेबरा है, तुम जो है सितंबर तक, तुम तो उसी आप मई की बात कर रहे हो, मैं तुम्हें सितंबर तक चैलेंज कर रहा हूँ कि तुम सितंबर तक इस मार्केट को यहाँ से चौदह सौ रुपये से नीचे करके दिखा देना, और अगर नहीं कर पाए तो ध्यान रखना ये मार्केट जाकर रुकेगा चौबीस सौ पे। और मैं किसान साथियों से यही कहूँगा, बातों में दम नज़र ना आए तो चैनल छोड़ देना, और बाद में दम नज़र आ जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे ज़्यादा बड़ी बात मैं आप लोगों से नहीं कह सकता हूँ, क्योंकि साफ आईने में है, स्पष्ट है कि आलू जो है 2024 में 2024 का भी रिकॉर्ड तोड़ेगा, और रिकॉर्ड तोड़ेगा वो सिर्फ आप लोगों की बदौलत। और आप लोग किस तरीके से आलू को निकालेंगे यह आपके ऊपर निर्भर करता है। लेकिन याद रखिएगा, इस वीडियो के माध्यम से जितना शेयर हो कर लीजिएगा, क्योंकि अप्रैल में आलू का भाव जो है सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा पार होने वाला है, किसी का बाप नहीं रोक सकता है। वीडियो में मेरे साथ में इतना।